नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रतीक है एंड अगर आप Ciaz खरीदने का प्लान कर रहे हो एंड आप कंफ्यूज हो कि Ciaz का बेस वेरिएंट ले या डेल्टा वेरिएंट ले, तो मैं आपको वो कंफ्यूजन यहाँ पर क्लियर करता हूँ कि क्यों डेल्टा ले या सिग्मा ले। फिर सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि देखो इसका सिग्मा वेरिएंट है, उसका प्राइस है nine lakh rupees. Okay, and coming to the एक अप करते हैं डेल्टा, तो तिरसठ हज़ार रुपये मतलब सिक्सटी थ्री थाउजेंड प्लस देना पड़ेगा। तो क्या सिक्सटी थ्री जस्टिफाई करता है कि आपको डेल्टा सजाना चाहिए, कि फिर आप सोच रहे हो नहीं यार सिग्मा भी तो वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। तो Ciaz का भी जो भी वेरिएंट अवेलेबल है मार्केट के अंदर, सब अपने आप में एक वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है सब, चाहे सिग्मा ले लो, डेल्टा ले लो या जीटा ले लो। बट डेल्टा सिग्मा के ऊपर क्यों वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है, ये मैं आपको एक्सप्लेन कर दिखाता हूँ कि आपको एग्जैक्टली क्या क्या Features में देखने को मिल जाता है जो कि शायद आपको शोरूम में वहाँ देखने को नहीं मिलता है। मैं एग्जैक्टली पेपर पर दिखाता हूँ आपको, ठीक है। अब जो देखो मैकेनिकल जो है वो सब कुछ तो आपको सेम मिलते हैं, सिर्फ टायर साइज को छोड़ के हर चीज़ में। अब सबसे पहले अपन पकड़ते हैं फीचर लिस्ट, ठीक है। फीचर के अंदर आपको यहाँ पे क्या क्या देखने को मिल जाता है, यहाँ हो गया सिग्मा, यहाँ हो गया डेल्टा। तो सबसे पहला चेंज मिलता है वो है एलॉय व्हील्स, ठीक है। आप मतलब आपको एक सिंपल सा ही लेकिन एलॉय व्हील्स मिल जाता है डेल्टा के ही अंदर। तो आप सोच लो कि यार मान लो आप एक सिंपल एलॉय व्हील्स ही लगवाते हो तो भी बीस हज़ार रुपये तो लग ही जाएंगे। ये तो कम से कम कंपनी फिटेड एलॉय व्हील्स आपको मिल रहे हैं डेल्टा के अंदर, ठीक है। उसके बाद आपको जो नेक्स्ट चीज़ इसमें यहाँ देखने को मिल जाता है जो सिग्मा में नहीं मिलता है वो है क्रोम गार्निश, ठीक है। तो ये कोई बड़ा चीज़ नहीं है जो आपको तिरसठ हज़ार रुपये आपका जस्टिफाई कर दे। बट इसके ऊपर अभी अपन चलते हैं, वो है क्रूज़ कंट्रोल। क्रूज़ कंट्रोल एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, खास करके इस टाइप का सेडान में, क्योंकि इसके आप मतलब एक कंफर्ट जोन में आपको लेके ले आता है ये। तो क्रूज़ कंट्रोल जो है वो आप बाहर से लगवा भी सकते हैं, अगर लगवा भी सकते हैं तो शायद ही कोई ऐसा लगवाता होगा, बट ये काफ़ी अच्छा फीचर है एंड डेफिनेटली सेडान्स में तो होना ही चाहिए। तो इसलिए कंपनी ने इसको डेल्टा में ही इंट्रोड्यूस कर दिया है, ठीक है। तो क्रूज़ कंट्रोल भी एक काफ़ी अच्छा फीचर है जिसको आप बाहर से लगवा भी नहीं सकते एंड आपका ये प्राइस भी जस्टिफाई करता है। And the next important thing is auto A C. Auto A C भी बहुत ही अच्छा फीचर है, ठीक है, सबको पता है। एंड आप इसको बाहर से कुछ छेड़छाड़ करवा भी नहीं सकते हैं, या तो मैनुअल ले लो या फिर ऑटो ले लो, जो कंपनी दे रही है आपको वही लेना पड़ेगा डाउन the line, ठीक है। चौथा चीज़ हो गया वो है ड्राइवर साइड हाइट एडजस्टर। अब देखो ये भी आप बाहर से नहीं करवा सकते हैं, तो इसलिए कंपनी ने सेकेंड वेरिएंट में ही डाल दिया कि चलो बढ़िया है, तो इसलिए ये भी एक अच्छा फीचर हो गया। एंड लास्टली आपको यहाँ पे फ्रंट फॉग लैंप्स भी मिल जाते हैं डेल्टा के अंदर। तो गाइज आप देख सकते हो कि यहाँ पे हो गया एक, उसके बाद यहाँ पे दो, तीन, चार, पांच ऐसे फीचर मिल जाते हैं, ठीक है। चार तो ऐसे ही फीचर मिल जाते हैं जो आपका प्राइस जस्टिफाई करते हैं। मतलब तिरसठ हज़ार रुपये में आपको एलॉय व्हील्स भी मिल गया, फ्रंट फॉग लैम्प भी मिल गया, ऑटो एसी भी मिल गया, driver side height adjustable seat भी मिल गया। तो अब आप सोच रहे होगे यार ये वैल्यू कैसे क्रिएट करता है, मतलब आप यही वैल्यू फॉर मनी कैसे है कि तिरसठ हज़ार, मुझे पता है ये तिरसठ हज़ार रुपये के आसपास का नहीं है, अगर आप बाहर से लगवाओगे तो अलॉय व्हील्स कितने का मिलेगा, बीस हज़ार। लेकिन ये वैल्यू पैसा पता है कैसे क्रिएट करता है, क्योंकि ये चीज़ें आप बाहर से नहीं लगवा सकते। फॉर एग्जांपल ऑटो एसी हो गया, हाइट एडजस्टेबल सीट हो गया, तो इस वजह से ये तिरसठ हज़ार में एकदम वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। डेल्टा भी आप आराम से ले सकते हो, एकदम कम्प्लीटली ये तिरसठ हज़ार रुपये आपको जस्टिफाई करता है एंड आपको अच्छा खासा मतलब प्रीमियम कार मिल जाता है Ciaz डेल्टा भी, ठीक है। एलॉय व्हील्स मिल गया तो आप समझ लो कि बाहर से इसका लुक कितना ही अच्छा आएगा, फ्रंट फॉग लैम्प मिल गया, सब कुछ मिल जाता है। तो I strongly suggest कि अगर आपको लेना है तो आप डेफिनेटली गो विथ Ciaz ऐसा, अगर आपके पास पैसे हैं। देखो सिग्मा भी वेरिएंट भी एकदम वैल्यू फॉर मनी है, बट आप डेल्टा भी जा सकते हो अगर आपके पास पैसा है तो। Okay, so guys thank you for watching this video. If you like please subscribe. Thank you.